हेलो फ्रेंड्स तो आज bhindi ki sabji कुछ डिफरेंट तरीके से बनाते हैं। यहाँ पर हमने आधा किलो भिंडी ली है, इसको कट कर लिया है। साथ में प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन कटा हुआ लिया है। फिर हमने ये कटी हुई भिंडी के ऊपर चार से पाँच चम्मच हम बेसन यूज़ कर रहे हैं पूरे में। अब एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर यूज़ किया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और जीरा पाउडर यूज़ किया है। अब इन सभी को पूरे बेसन को इसके भिंडी के ऊपर अप्लाई कर देंगे। तो ये अच्छे से चिपक नहीं रहा है, इसलिए थोड़ा सा इसके ऊपर हम पानी अप्लाई करेंगे जिससे कि भिंडी के ऊपर अच्छे से कोटिंग बेसन की हो जाए। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा पानी और यूज़ किया और यूज़ करने के बाद देखिए पूरे में अच्छे से बेसन अप्लाई हो चुका है। अब दूसरी तरफ़ हम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद फिर भिंडी को इसके कढ़ाई में डाल देंगे और भिंडी को अच्छे से हम भूनेंगे, जिससे हमारा जो बेसन है बहुत अच्छे से भुन जाए। अब इसको हम ढक के थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। तो यहाँ पर दो तीन मिनट हो चुके हैं, अब इसको ओपन करके देखते हैं। इसको अच्छे से चलाएँगे जिससे कि नीचे से कहीं जल ना जाए। और अभी इसको थोड़ी देर और पकाना है तो इसको हम ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। और फिर देखते हैं। तो इसको दो तीन बार खूब अच्छे से पलट देना है। पलटने के बाद हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो हमने सभी भिंडी को एक प्लेट में निकाल लिया है। फिर उसी कढ़ाई में हम फिर से ऑयल यूज़ करेंगे। थोड़ा सा ऑयल डाला, कटा हुआ इसमें हमने लहसुन ऐड किया है और लहसुन हमारा भुन चुका है। फिर इसमें हम कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और प्याज भी हल्का सा भुन जाए, फिर हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। अब इसमें कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद अब इसमें मसाला ऐड करेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा इसमें हम गरम मसाला और आमचूर पाउडर ज़रूर यूज़ करेंगे। अब इन सभी मसालों को हम अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी यहाँ पर हम आधा गिलास यूज़ करेंगे जिससे कि हमारा ये पूरा मसाला अच्छे से भुन जाए। अब मसाला हमारा भुन चुका है तो अब इसमें वही फ्राई की हुई भिंडी ऐड करेंगे और इसको मिक्स करेंगे मसाले में भिंडी को। इसी तरह से हम इसको अलटते पलटते रहेंगे, चलाते रहेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे और फिर से इसको ढक देंगे। अब दो मिनट तक हमने इसको ढक के पकाया है तो अब इसमें हम ऊपर से नींबू का रस निचोड़ देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी bhindi ki sabji बनके तैयार हो चुकी है। अब इसको हम सर्व करेंगे। इसको आप रोटी के साथ या पूड़ी के साथ, जिसके साथ आप खाना चाहें खा सकते हैं। Thanks for watching my video.